नमस्कार, आप देख रहे हैं The HD news और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। झारखंड में क्षेत्रीय भाषा के रूप में अंगिका, मैथिली और भोजपुरी को शामिल किया गया था, लेकिन फिर सरकार अपने फैसले को बदलते हुए मैथिली को क्षेत्रीय भाषा से अलग कर दी। अब इसको लेकर हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है और हमारे साथ इसी मुद्दे पर बात करने के लिए आवेदक हैं और साथ में अधिवक्ता भी हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि PIL जो है वो दर्ज किया गया है हाई कोर्ट में इस भाषा को लेकर, जिसमें मैथिली भाषा को सरकार ने अलग कर दिया है, क्या कुछ कहेंगे इस पर?
देखिए, PIL मजबूरी में विद्यापति स्मारक समिति ने फाइल किया है। इसके पहले हमने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा, मिलने के लिए कहा कि हमसे मिलिए <clears throat> प्रतिनिधि से, लेकिन वो नहीं मिले। तब हम राज्यपाल जी महोदय के यहाँ धरना दिया और ज्ञापन दिया। एक महीना तक रहने के प्रतीक्षा में रहे, लेकिन नहीं किया। तब हम लोगों को अब यही हुआ कि कानूनी लड़ाई लड़ा जाए। तब हमारे विद्यापति स्मारक समिति ने प्रस्ताव पास करके हुआ कि PIL सो किया जाए। और हमने अपने मैथिली भाषा को JSSC में, JPSC में, जो हमारे बच्चे यहाँ पढ़ करके बेरोजगार घूम रहे हैं, उनको परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाता है, क्योंकि सरकार मात्र 12 भाषा को मान्यता दिया है, उन वही लोग करते हैं। और जो 12 राजभाषा दिया गया है उसमें भी सब जिला में वो भाषा नहीं बोली जाती है। 2-3 जिला में कहीं है खोरठा है, कहीं हो है, कहीं मुंडारी है, पूरा राज्य में नहीं बोला जाता है। गढ़वा में भोजपुरी है, पलामू में भोजपुरी है, मगही है। मैथिली भाषा तो सब जिला में है। मैथिली भाषा अधिकांश हर जिला में 50,000 से ज़्यादा है। और हम लोग वर्षों से समारोह करते हैं, विद्यापति स्मारक समारोह, माँ जानकी जन्म समारोह, उसमें मुख्यमंत्री मुख्य अतिथि बनते हैं, गवर्नर मुख्य चीफ गेस्ट बनते हैं। उसके बाद भी बावजूद भी हम लोग को मान्यता नहीं मिला। तब हम लोग PIL किए हैं और PIL में हमारे AK Sahni senior council हैं, उनसे आप बात करें।
बात करेंगे उनसे, अधिवक्ता हैं AK Sahni जी।
जी,
साहनी जी बताएंगे क्या है इस PIL में।
इसमें आर्टिकल 346 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया संविधान और आर्टिकल 51A दोनों के तहत एक दायित्व बनती है हर सिटीजन का, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी हो चाहे लिंग्विस्टिक के आधार पर कोई भेदभाव नहीं हो।
ये मिथिला जो है, Maithili language ancient language है, इसको बिहार एक्ट 37/1950 का एक्ट से शामिल किया गया। झारखंड बनने के बाद 2018 में भी नोटिफाई करके इनको सेकेंड लैंग्वेज और लैंग्वेजों के साथ माना गया। और लैंग्वेज जो सब्जेक्ट है जेपीएससी या जेएससीसी के द्वारा एग्जामिनेशन में इसको शामिल नहीं की गई। इसके बाद इसी बिंदु पर पटना हाई कोर्ट में भी एक रिट याचिका दायर हुई थी अविभाजित पटना में, बिहार में, तो उसका फैसला मैथिली भाषा को बीपीएससी में शामिल करने का हुई थी और उसी तर्ज पर, उसी आधार पर ये रिट दाखिल की गई।
सुनील मोहन ठाकुर जी हैं जो कि इसमें इंटरवेनर बने हैं, इनसे भी जानेंगे कि सरकार जो है पहले क्षेत्रीय भाषा में मैथिली, भोजपुरी और अंगिका को शामिल करती है, फिर मैथिली को अलग कर देती है, इससे क्या नुकसान है ये बताइए।
देखिए, मैथिली को कुछ नुकसान नहीं है, न मैथिल को नुकसान है, नुकसान झारखंड को है। झारखंड आंदोलन में झारखंड का निर्माण हो उसके लिए मैथिल ने भी संघर्ष किया था और मैथिली में नारा दे करके संघर्ष किया था। नुकसान का यहाँ सवाल नहीं उठता है, वहाँ यहाँ सवाल उठता है मान सम्मान का।
बिल्कुल, इसलिए मैं पूछ रही हूँ कि सरकार एक बार शामिल करती है फिर अलग कर देती है, तो कैसे देखते हैं सरकार के फैसले को?
जी जी, बहुत असंवेदनशील सरकार है। सरकार को यह समझ में नहीं आती है जो आज क्या निर्णय लें, कल क्या निर्णय लें, कल क्या निर्णय लिए थे। मैथिली भाषा अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, बहुत प्राचीन भाषा है। संस्कृत के बाद किसी का इतिहास है तो मैथिली का है और नेपाल में यह द्वितीय राष्ट्रभाषा है। भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त अष्टम अनुसूची में इसका स्थान है। मैथिल का अपना साहित्यिक इतिहास है, सांस्कृतिक इतिहास है। कष्ट होता है, पीड़ा इस बात का होता है जो इस तरह से भाषा को अपमान करना हेमंत सरकार के लिए अच्छी बात नहीं, अशोभनीय बात है। बहुत पीड़ा है मैथिल के हृदय में। मैथिल लड़ नहीं सकते हैं, लाठी भाला से लड़ाई नहीं कर सकते हैं। मैथिल जब भी लड़ाई करेंगे तो निश्चित रूप से अपनी विद्वता से, अपनी जो उनकी संस्कार है उससे लड़ाई लड़ेंगे और मैथिली का फिर से झारखंड में प्रतिष्ठा स्थापित करने के लिए संघर्ष करेंगे। और इस संघर्ष में हम लोग हर रूप से न्यायालय, माननीय विद्वान न्यायालय के पास अपनी बातों को रखेंगे। उसके बाद जितने भी जनप्रतिनिधि हैं वहाँ हर जगह ज्ञापन। मैथिल ऐसा कहीं नहीं है जो पूरे झारखंड में नहीं है, हर जगह है। और हर जगह मैथिल जो है सो हर दल में है। ये नहीं है जो हम मैथिली भारतीय जनता पार्टी की भाषा है, ये नहीं है जो ये कांग्रेस की भाषा है। मैथिली एक समूह का भाषा है, बहुत बड़े समूह का भाषा है। और निश्चित रूप से ये जो हुई है इसको लेकर के हम लोग हर तरह से संघर्ष करके और मैथिली की मान सम्मान के लिए यहाँ झारखंड में रह रहे करोड़ों लोग और ये नहीं है, देखिए हेमंत सरकार के जो लोग हैं उनकी मानसिकता में ये बैठी हुई है जो ये बिहार की भाषा है, ऐसा नहीं है हम बिहार की भाषा है, यहाँ के मूल भाषा में हम हैं। यदि खोट्ठा को सुनिएगा और खोट्ठा के लोगों का खान पीन देखिएगा झारखंड का, और मैथिल का खान पान आचार विचार देखिएगा, एक रूपता है, हम लोग एक हैं। खोट्ठा की जननी है मैथिली, बंगला जननी है बंगला, हमको किसी भाषा से द्वेष नहीं है। खोट्ठा भी फले फूले, भोजपुरी भी फले फूले, लेकिन मैथिली के साथ जो ये दुर्व्यवहार हुआ है, इससे यहाँ के मैथिल आहत हैं।
तो एक तरफ जहां सरकार क्षेत्रीय भाषा में मैथिली को शामिल करती है, लेकिन फिर उसे अलग कर देती है, जिससे अब नाराज़ हैं कई लोग और इसको लेकर के हाईकोर्ट में चुनौती भी दी गई है, PIL दर्ज कराए गए हैं। और अब देखना होगा कि इस कानूनन प्रक्रिया में आगे क्या कुछ मोड़ लेता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें The HD news.